अस्सलाम वालेकुम welcome to shinaya newz. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। uk की अहम तरीन अपडेट को लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं और इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा लोगों का पूछना भी था कि हम इंग्लैंड में जाना चाहते हैं, हमें कोई ऐसे तरीके बताएं कि हम इंग्लैंड में जाके Permanent Residency ले सकें, तो इस हवाले से हमें कुछ गाइड किया जाए। तो आज की वीडियो में इस हवाले से आपके साथ दो आसान तरीकों को शेयर किया जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो से आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम अपडेट की जानिब। तो इंग्लैंड में Permanent Residency से मुतल्लिक 2021 में दो ऐसे आसान तरीके हैं जो इस साल कामयाब हो रहे हैं और जिसकी बिहाफ पे आप इंग्लैंड में परमानेंट हो सकते हैं और आप लोग इन दो तरीक़ों से भरपूर फ़ायदा हासिल करके इंग्लैंड में खुशहाल ज़िंदगी को बसर यानी कि गुजार सकते हैं। तो इस तफसीलात के मुताबिक सबसे पहले टीयर टू स्किल्ड वीज़ा, तो इसके लिए आपको सत्तर पॉइंट्स हासिल करने होते हैं। जैसा कि आप 2021 में इंग्लैंड ने नए रूल्स कर दिए हैं, जिसके बाद अब ईयू और नॉन ईयू दोनों का प्रोसेस एक जैसा हो गया है, यानी कि सेम कर दिया गया है 2021 में। तो अब अगर आपने इंग्लैंड में स्टडी की है तो फिर आपको इंग्लिश टेस्ट नहीं देना पड़ेगा और अगर आप इंडिया या पाकिस्तान से हैं और इस प्रोग्राम में अहल है यानी कि एलिजिबल हैं और आपको लगता है कि आपको टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, तो इस हवाले से एक वेबसाइट इंग्लैंड गवर्नमेंट की है जो कि एन ए आर आई सी के नाम से है, जहां पे आप ये चेक कर सकते हैं कि क्या आपकी इंग्लिश इंग्लैंड के स्टडी के बराबर है या फिर नहीं, और अगर है तो फिर आपको टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, आपको 10 पॉइंट मिल जाएंगे। तो इस वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हैं और इसी तरह जॉब ऑफ़र के 20 पॉइंट और आपके तजर्बे के भी 20 पॉइंट होंगे। तो अगर आप 70 पॉइंट्स हासिल कर लेते हैं तो फिर एलिजिबल हो जाएंगे। और मज़ीद इसी तरह ही आपको पाँच साल काम करने के बाद इंडेफिनेट टू रिमेन मिलेगा, जिसके बाद 12 साल गुजारने पर आपको ब्रिटिश पासपोर्ट मिल जाएगा। और मज़ीद दूसरा तरीका जो है वो कुछ इस तरह से है कि अगर आप पाकिस्तान से या इंडिया से हैं और आप किसी ब्रिटिश पासपोर्ट रखने वाली के साथ शादी कर लेते हैं तो फिर आपके इस पार्टनर को आपके साथ पाँच साल रहना पड़ेगा और इस जानिब से चेकिंग भी की जाएगी कि आया आपकी शादी फ़ेक तो नहीं है, तो इसी हवाले से जांच पड़ताल की जाएगी। तो फिर पाँच साल के बाद आपको आसानी के साथ पीआर मिल जाएगी। तो ये जो दो तरीके हैं इस वक्त इंग्लैंड में यानी कि 2021 में कामयाब हो रहे हैं और इन दोनों तरीक़ों से पीआर का प्रोसेस आसान हुआ है। तो ऐसे लोग जो इंग्लैंड जाने के ख्वाहिशमंद हैं, अगर वो इन दो तरीक़ों से जाते हैं तो इंशाअल्लाह उनको लाज़मी तौर पर Permanent Residency मिल सकती है।
ये थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।